अस्सलाम वालेकुम। जब काफ़ी दिन से जो है वो क्यूरीज आ रही थी, मुझे Instagram पे भी मैसेजेस आ रहे थे कि काफ़ी लोगों को कन्फ्यूज़न थी कि टिकटॉक का जो है पिक्सल का क्या सीन है, पिक्सल क्या होता है, किस तरीके से जो है वो अटैच होता है और उसके क्या क्या फ़ायदे हैं। तो आज की वीडियो का टॉपिक यही है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि what is Pixel, Types Of Pixel और how to setup pixel. तो ये तीनों टॉपिक जो है वो टिकटॉक से रिलेटेड होने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। उसके अलावा आपका भी अगर कोई क्वेश्चन हो या आपको भी अगर कोई चीज़ समझ में ना आ रही हो tiktok pixel के हवाले से या किसी भी हवाले से, Shopify के हवाले से, Shopify local Ecommerce, dropshipping, white label, किसी भी चीज़ के हवाले से कोई भी चीज़ समझ में ना आ रही हो तो आप इसी वीडियो के जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा ये मेरा चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें और इसकी और भी वीडियोस हैं। फॉर एग्जांपल जैसे स्टोर डिज़ाइनिंग की वीडियो है, डोमेन कनेक्शन की वीडियो है, ड्रॉप शिपिंग की वीडियो है, कैसे हम ड्रॉप शिपिंग स्टार्ट करते हैं, कर सकते हैं एच एस सी के साथ। इसके अलावा और भी आप मुझे टॉपिक जो है वो सजेस्ट करें, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। तो उसी तरीके से जो है वो यूट्यूब पर सपोर्ट करें। और ये मेरा Instagram है, अगर कोई भी क्यूरी हो या पर्सनल में कुछ भी किसी चीज़ की सर्विस चाहिए हो या कुछ भी अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप जो है वो बिला झिझक मुझसे रीच आउट कर सकते हैं Instagram पे। तो आप वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप डिस्कस करेंगे What Is Pixel. तो इसको समझने से पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि एक वेबसाइट, अगर हमारी वेबसाइट के अंदर पिक्सल अटैच नहीं हुआ हुआ तो उसमें क्या फ़र्क है, और एक वेबसाइट है जिसमें पिक्सल अटैच हुआ हुआ है उसके अंदर क्या फ़र्क है। तो इसको देखने के लिए हमें जाना पड़ेगा Shopify website के ऊपर। तो ये एक हमारे पास Shopify की वेबसाइट खुल गई है, जिसमें देखें अभी खाली ये बता रहा है कि वन विजिटर राइट now, जो कि यही है जो मेरे टैब के ऊपर विजिटर खुला हुआ है। तो अगर हमारी वेबसाइट के ऊपर पिक्सल नहीं लगा हुआ तो हम खाली ये देख सकते हैं कि हमारी वेबसाइट के ऊपर कितने बंदे लाइव हैं और कहाँ कहाँ से लाइव हैं। फॉर एग्जांपल अभी कुछ देर पहले पेशावर से, कराची से, सब जगह से जो है वो विजिटर आ रहे थे। तो खाली हम अगर हमारी वेबसाइट के ऊपर पिक्सल नहीं अटैच हुआ हुआ तो हम खाली यही चीज़ ट्रैक कर सकते हैं, उसके अलावा कोई चीज़ ट्रैक नहीं कर सकते। तो पिक्सल बेसिकली करता क्या है हम वो डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए हमने ये जो है वो ये खोल लिया है, जहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दे के समझा सकता हूँ। फॉर एग्जांपल ये हमारी वेबसाइट है, ठीक है। अब हमारी वेबसाइट के ऊपर पिक्सल नहीं लगा हुआ, तो हमारी वेबसाइट के ऊपर कौन आया और कौन बैठा हुआ है और किस सिटी से आ रहा है और कब गया, खाली हम यही चीज़ ट्रैक कर सकते हैं। वो भी Shopify के अंदर हमें पता चल जाएगा कि अगर कोई आपके वेबसाइट के ऊपर लाइव बैठा हुआ है तो वो कितने बंदे बैठे हुए हैं। फॉर एग्जांपल एक बंदा बैठे हुए हैं, दो बंदे बैठे हुए हैं, कितने बंदे बैठे हुए हैं, वो किस सिटी से आ रहा है, किस सिटी से हम इस तरीके से पता लगा सकते हैं। जैसे मैंने आपको दिखाया कि ये अभी पता चल जाएगा यहाँ पे कि एक विजिटर बैठा हुआ है, दो विजिटर बैठे हुए हैं, किस सिटी से आ रहे हैं, नीचे सिटी मेंशन है यहाँ पे, ठीक है। और वो अगर ये हमारी वेबसाइट के ऊपर से विजिटर चले आएगा, फॉर एग्जांपल मेरी वेबसाइट के ऊपर पचास बंदा लाइव बैठा हुआ है, तो अगर वो वेबसाइट को इस तरीके से काट के चले आएंगे, बंद करके चले आएंगे वेबसाइट को, तो फिफ्टी होंगे तो फोर्टी नाइन हो जाएंगे। इस तरीके से हमें पता चल जाएगा कि ये जाएगा किस तरीके से। अब हम ये देख लेते हैं कि अगर हम पिक्सल अटैच करते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर तो ये किस तरीके से हमारा पिक्सल वर्क करेगा और पिक्सल का जो है वो फ़ायदा क्या है। तो फॉर एग्जांपल हमने अपनी वेबसाइट के ऊपर पिक्सल जो है वो कनेक्ट कर लिया है। अब हमारी वेबसाइट के ऊपर पिक्सल लगा हुआ है। तो अब ये है हमारी वेबसाइट। मिसाल है पचास बंदे जो है वो हमारी वेबसाइट के ऊपर आ गए, हमारी वेबसाइट के ऊपर पचास बंदे आ गए, तो हमारे पास जो है वो पिक्सल ने ट्रैक कर लिया गया, यार ये पचास बंदे जो है वो आपकी वेबसाइट के ऊपर आ गए हैं। अब इसमें से जो बंदे आए उन्होंने खाली व्यू कंटेंट करा। व्यू कंटेंट क्या होता है? मिसाल है मैं आपकी वेबसाइट पर आया, मैं आपकी वेबसाइट पर, वेबसाइट का पेज जो है वो आपका लोड हो गया, मैंने खाली फॉर एग्जांपल अगर मैं इस प्रोडक्ट का ऐड चला रहा हूँ तो खाली मैं इस प्रोडक्ट के ऊपर लैंड हुआ, मैंने ऐसे ही देखा प्रोडक्ट और मैं चला गया। तो ये जो है वो व्यू कंटेंट का जो है वो इवेंट ट्रिगर होता है। तो फॉर एग्जांपल पचास बंदे आए, पचास में से बीस बंदों ने जो है वो व्यू कंटेंट करा और वो चले गए। तो जो व्यू कंटेंट होगा वो पिक्सल ट्रिगर कर लेगा कि यार इन पचास इन बीस बंदों ने जो है वो व्यू कंटेंट करा है, ठीक है। अब बीस चले गए, बचे तीस, तीस में से जो है वो बीस बंदों ने खाली जो है वो ऐड टू कार्ट करा है। ऐड टू कार्ट क्या, वेबसाइट पर आया, यहाँ पे ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर दिया, तो पिक्सल जो है वो ट्रैक कर लेगा कि इन बीस बंदों ने ऐड टू कार्ट किया है, ठीक हो गया। अब बचे दस बंदे। अब दस में से पाँच बंदों ने खाली ऐड टू कार्ट करके छोड़ दिया, सही है, और ऑर्डर प्लेस नहीं किया। अब भी दस, दस में से पाँच लोगों ने जो है वो ऑर्डर प्लेस किया है, तो पिक्सल जो है वो ट्रैक कर लेगा कि यार दस बंदों में से पाँच बंदों ने प्लेस एंड ऑर्डर करा है। तो जब हम वेबसाइट के ऊपर ये टिकटॉक पे जो कंपेन लगाते हैं, वहाँ पे जैसे कि मैं आपको अभी दिखा दूँ कि वहाँ पे जो है वो, वो कहता है कि यार पिक्सल अटैच करो अपना। मिसाल है कि अभी एक मैं कंपेन लगाता हूँ, कंपेन जो है वो मैं यहाँ पे लगा के दिखा देता हूँ कि वहाँ पे जो है वो पिक्सल मांग रहा होता है। एक सैम्पल कंपेन में लगा के दिखा देता हूँ कि वो पिक्सल कैसे मांग रहा होता है। मिसाल इस वेबसाइट के ऊपर पिक्सल कनेक्ट हुआ हुआ है, तो ये क्या कह रहा है, tiktok pixel. आप इसको पिक्सल बताओ कि कौन सा पिक्सल है। पिक्सल क्या होता है, पिक्सल के अंदर डेटा होता है। मिसाल है अगर आप जो है वो मार्केटिंग करते हैं, अब आपका पिक्सल है, आपका पिक्सल पुराना है, मिसाल है अगर जैसे यहाँ पे पिक्सल है, मेरे पिक्सल के पास जो है वो मैं काफ़ी टाइम से सेम पिक्सल पे काम कर रहा हूँ, तो मेरे पिक्सल के पास जो है वो हज़ार, एक फॉर एग्जांपल हज़ार बंदों का जो है वो डेटा है। हज़ार बंदों में से पाँच सौ हज़ार बंदों में से पाँच सौ बंदे वो हैं जो खाली व्यू कंटेंट करके चले गए, सही है। उसमें से तीन सौ बंदे वो हैं जो खाली ऐड टू कार्ट करके चले गए, और तीन सौ में से सौ बंदे ऐसे हैं जो मेरे पक्के कस्टमर हैं, जो मुझे, जो मेरी, मेरे प्रोडक्ट के ऊपर ऑर्डर करते हैं। तो फॉर एग्जांपल इन केस अगर मैं कल को कोई नई ऑफ़र लॉन्च करता हूँ, ठीक है, तो अगर मैं चाहता हूँ कि वो बंदे जो मेरे 500 बंदे हैं जो खाली व्यू कंटेंट करके चले आते हैं, उनके लिए अगर मैं कोई स्पेसिफिक ऑफ़र निकालूँ, तो मैं पिक्सल को ये बोलूँगा कि उन बंदों को टारगेट करो जो बंदे सिर्फ मेरी वेबसाइट पे आते हैं, व्यू कंटेंट करके चले आते हैं। तो पिक्सल के पास पहले से डेटा मौजूद होगा, पिक्सल उन बंदों को टारगेट करेगा जो खाली व्यू कंटेंट करके चले आते हैं। इसी तरीके से अगर मैं एक ऑफ़र निकालूं कि जो बंदे खाली ऐड टू कार्ट करके चले आते हैं उनके लिए मैं कोई ऑफ़र निकालूं कि यार आप लोग जो है वो ऐड टू कार्ट करके चले आते हैं, आपके लिए वो स्पेशल डिस्काउंट है, आप जो है वो ऐड टू कार्ट की जगह परचेज़ करें, और मैं पिक्सल को ये कमांड दूं कि भाई सिर्फ उन लोगों को ये ऐड दिखाओ जो खाली मेरी वेबसाइट पर आते हैं और ऐड टू कार्ट करके चले आते हैं, तो पिक्सल उन लोगों को वीडियो दिखाएगा या फिर आपका ऐड दिखाएगा जो उस पिक्सल के बाद डेटा होगा यार ये लोग जो है वो ऐड टू कार्ट करके चले आते हैं। इसी तरीके से सेम जो है इसका मेथड है प्लेस एंड ऑर्डर वाले के साथ, तो पिक्सल ये काम करता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने ये पिक्सल है, इस पिक्सल के बाद मेरा डेटा है, मैंने पिक्सल सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे मैं इवेंट सेलेक्ट करूँगा, मतलब इवेंट क्या सेलेक्ट करूँगा कि मैं जब कंपेन चला रहा हूँ तो मैं इसको ये बताऊँगा कि मुझे क्या चीज़ कस्टमर क्या इवेंट परफॉर्म करे तो मुझे जो है वो कन्वर्जेशन सॉरी कन्वर्जन काउंट हो। मतलब जैसे यहाँ पे मेरे चार इवेंट हैं, add to cart, view content, place and order, initiate checkout, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको बताऊंगा कि कस्टमर अगर प्लेस एंड ऑर्डर करे तो ही एक कन्वर्जन काउंट करना। अगर मैं इसको यहाँ बोलता हूँ फॉर एग्जांपल यहाँ से जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जो है वो मैं अगर यहाँ सेलेक्ट करूँगा प्लेस एंड ऑर्डर, तो जब तक कस्टमर प्लेस एंड ऑर्डर वाले पेज पे नहीं आ जाएगा, जब तक कस्टमर अपना ऑर्डर प्लेस नहीं कर देगा, जब तक मेरे पास डेटा के अंदर कन्वर्जन काउंट नहीं होगी। अगर मैं खाली व्यू कंटेंट पे व्यू कंटेंट का इसको दे देता हूँ तो जैसी भी कोई भी बंदा मेरा व्यू कंटेंट करेगा तो पिक्सल जो है वो ट्रैक कर लेगा कि यार मेरी रिक्वायरमेंट जो थी वो व्यू कंटेंट की थी, यानी कि मैंने उसको यहाँ कमांड जो दी हुई है वो व्यू कंटेंट की दी हुई है और इस कस्टमर ने व्यू कंटेंट का इवेंट परफॉर्म कर लिया है।
तो पिक्सल जो है वो वहाँ पे जो है वो ट्रैक कर लेगा और वहाँ पे आपको शो कर देगा कि यार इतने बंदों ने जो है वो आपका इवेंट जो है वो परफॉर्म किया है। तो यहाँ पे जब भी कंपेन लगती है तो प्लेस एंड ऑर्डर की इस वजह से लगती है कि हम पिक्सल को गाइड कर रहे हैं, पिक्सल को ट्रेन कर रहे हैं कि यार जो बंदे ऑर्डर प्लेस करके जा रहे हैं उनका ही खाली आपने इवेंट जो है वो ट्रैक करना है। ठीक हो गया। तो आई होप इतना ज़्यादा जो है वो इतने काफ़ी होगा कि पिक्सल क्या होता है। ठीक है, तो अब हम जो है वो आगे की तरफ मूव करते हैं।
अच्छा, अब हम डिस्कस करेंगे कि types of pixel connection in TikTok. ठीक है, टिकटॉक के अंदर जो है वो दो टाइप के पिक्सल कनेक्ट होते हैं, एक मैनुअल पिक्सल कनेक्ट होता है और एक ऑटोमेटिक पिक्सल कनेक्ट होता है। दोनों में डिफरेंस कोई नहीं है। ऑटोमेटिक में ये है कि आपका जो है वो सिंगल क्लिक के ऊपर पिक्सल कनेक्ट हो जाता है और मैनुअल में ये है कि आपको कोड कॉपी करके करना पड़ता है। दोनों में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, आपको जो अच्छा लगे आप उस तरीके से कर सकते हैं, इशू वाली कोई बात नहीं है। लेकिन मैं प्रेफर करूँगा कि आप मैनुअल पिक्सल जो है वो कनेक्ट करें, क्योंकि ऑटोमेटिक पिक्सल के बनिस्बत मैनुअल पिक्सल के रिज़ल्ट अच्छे हैं। उसके अलावा आप टेस्ट भी कर सकते हैं कि आप जो है वो एक दफ़ा ऑटोमेटिक पिक्सल कनेक्ट करके दो चार डॉलर की कंपेन चला के इसको टेस्ट कर लें, या फिर आप एक दफ़ा मैनुअल पिक्सल की कनेक्ट मैनुअल पिक्सल कनेक्ट करके उसको दो चार दफ़ा कंपेन चला के उसको टेस्ट कर लें। तो दोनों ही वे जो है वो लीगल वे और ऑथेंटिक वे हैं, तो आपको जिस तरीके से बेहतर लगे आप उस तरीके से कर सकते हैं। अच्छा, तो अब हम ये देखेंगे कि हमने पिक्सल को किस तरीके से सेटअप करना है। पहले हम मैनुअल पिक्सल सेटअप करेंगे, बाद हम ऑटोमेटिक पिक्सल को सेटअप करेंगे। अच्छा, तो मैनुअल पिक्सल सेटअप करने के लिए सबसे पहले हमने आ जाना है टिकटॉक के एजेंसी अकाउंट के ऊपर, जो कि हमारा एजेंसी अकाउंट है, और साथ में हमारी जो है ये वेबसाइट खुली हुई है। ठीक है, तो उसके बाद हमने यहाँ पे टूल्स पे क्लिक करना है, इवेंट्स पे क्लिक करना है। इवेंट पे क्लिक करने के बाद आपके बाद यहाँ पे इवेंट आएगा वेब इवेंट। वेब इवेंट पे आपने क्लिक करना है। वेब इवेंट पे क्लिक करने के बाद इसको स्किप करना है। यहाँ पे देखें अभी भी अभी इस ऐड अकाउंट के ऊपर एक भी पिक्सल क्रिएट नहीं हुआ हुआ। आपने यहाँ क्रिएट पिक्सल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपसे दो ऑप्शन पूछेगा, पार्टनर सेटअप, मैनुअल सेटअप। आपने हम क्योंकि हम मैनुअल पिक्सल जो है वो सेटअप कर रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पे मैनुअल पिक्सल जो है वो करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे पूछ रहा है आपका पिक्सल नेम, आप क्या नाम रखना चाह रहे हैं। आप कुछ भी नाम रख सकते हैं। फ़िलहाल मैं अपनी याद दहानी के लिए ग्लोबल ट्रेंड नाम है वेबसाइट का, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ग्लोबल ट्रेंड।
अच्छा, जो हमारे जो ऐड अकाउंट होता है उसका यूज़र नेम यहाँ से पता चलता है। ये जो है हमारे ऐड अकाउंट का यूज़र नेम है। जब आप अपने पिक्सल का नाम सेटअप कर देंगे तो आपके पास ये पेज आ जाएगा। आपने इसको स्किप करना है, इसको भी स्किप करना है। स्किप करने के बाद इवेंट API custom code, आपने इसको अनचेक करके सिर्फ कस्टम कोड पे क्लिक करके नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपने नीचे आना है, इसको ऑटोमेटिक एडवांस मैचिंग को ऑन कर देना है। उसके बाद जो है वो अपने व्यू इंस्ट्रक्शन के ऊपर क्लिक करना है। जब आप व्यू इंस्ट्रक्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपको एक कोड दे देगा। आपने इस पर सिंपली क्लिक करना है, कोड आपका जो है वो कॉपी हो जाएगा। देन आपने आना है अपने Shopify स्टोर के ऊपर, ऑनलाइन स्टोर के ऊपर आपने क्लिक करना है। ऑनलाइन स्टोर पर क्लिक करने के बाद आपके पास जो है ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपने क्लिक करना है, यहाँ पे आपने जो है वो एडिट कोड करना है। एडिट कोड करने के बाद यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा थीम डॉट लिक्विड। यहाँ पर आना है आपको आपने, और यहाँ पर आने के बाद हेडर हेड आ गया। हेड के हेड के बाद जो है वो दो बार इंटर दबाना है। उसके बाद ये कोड पेस्ट करना है। कोड कॉपी करने के बाद दोबारा दो बार इंटर दबाना है और यहाँ पे सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपने बाहर आना है। बाहर आने के बाद सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद चेकआउट पे क्लिक करना है। देन आपने नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपने एडिशनल स्क्रिप्ट के अंदर इसको पेस्ट कर देना है। इसके बाद देन आपने सेव कर लेना है। ठीक हो गया। उसके बाद आपने यहाँ पर आना है, फिनिश के ऊपर क्लिक करना है। पिछला वाला टैब आपको खुला हुआ था उसको भी फिनिश पे क्लिक कर देंगे। जब आप फिनिश पे क्लिक कर देंगे तो आपके पास ये वाला पेज जो है वो ओपन हो जाएगा। देन यहाँ से आपने हमने जो क्या करना है, अब हमने इवेंट सेटअप करने हैं मैनुअली। इवेंट कैसे सेटअप करेंगे, सेटिंग में आएंगे, नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा हमारे पास इवेंट बिल्डर का। इवेंट बिल्डर, क्योंकि हम जो है वो मैनुअल पिक्सल जो है वो सेटअप कर रहे हैं तो हम इवेंट्स भी सेटअप करेंगे मैनुअली। ठीक हो गया। अभी हमें कह रहा है कि यार आप जो है वो पिक्सल हेल्पर की जो है वो एक्सटेंशन डाउनलोड करो। तो हम यहाँ से सिंपली जो है वो इसको ऐड करते हैं, ऐड एक्सटेंशन करते हैं, तो हमारी जो एक्सटेंशन है वो डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड होने के बाद हमने यहाँ से रिफ़्रेश मारना है। रिफ़्रेश मारेंगे तो हमारे पास ये पेज ओपन हो जाएगा। अब हमने जो है वो इसके इवेंट सेलेक्ट करने हैं। नॉर्मली चार इवेंट सेलेक्ट होते हैं, तो कौन कौन से सेलेक्ट करने हैं मैं आपको बता देता हूँ। व्यू कंटेंट, व्यू कंटेंट अब ये क्या कह रहा है, अब मिसाल है हमने चार इवेंट सेटअप करने हैं, तो हमने इसको बताना है, टिकटॉक को बताना है कि भाई व्यू इवेंट, अगर मैं कह रहा हूँ कि व्यू इवेंट काउंट हो, व्यू इवेंट का पिक्सल जो है वो इवेंट जो है वो ट्रैक हो, तो वो किस तरीके से ट्रैक होगा। अब जाहिर सी बात है कि उसके पिक्सल के अंदर जादू तो है नहीं, तो वो खुद ब खुद ट्रैक कर लेगा कि व्यू इवेंट क्या होता है या व्यू इवेंट जो है वो कब काउंट होगा। हम यहाँ पे इसको इंटर यूआरएल कीवर्ड में बताएंगे। कैसे बताएंगे? फॉर एग्जांपल हमारी वेबसाइट पे कोई आता है और आने के बाद यहाँ पे आता है, हमारी कलेक्शंस देखता है, ठीक है, ये सब कलेक्शन हमारी देखेगा, तो हम क्या समझेंगे कि कोई बंदा हमारी वेबसाइट पर आया, उसने खाली हमारी कलेक्शन देखी और चला गया, तो ये व्यू कंटेंट कहलाएगा। तो व्यू कंटेंट का जो है वो ये इवेंट परफॉर्म हुआ है, इवेंट ट्रिगर हुआ है। तो हम यहाँ पे व्यू कंटेंट सेलेक्ट करेंगे, मतलब हम टिकटॉक को बता रहे हैं कि व्यू कंटेंट जो है वो हमने सेलेक्ट कर लिया। ये व्यू कंटेंट कब काउंट होगा? जब कस्टमर या कोई भी बंदा कलेक्शन के पेज पर आ जाए। ठीक हो गया, कलेक्शंस के पेपर के पेज पर आ जाएगा, उसके बाद व्यू कंटेंट जो है वो हमारा ट्रैक हो जाएगा। अच्छा, हमने एक और इवेंट ऐड करना है, एक और इवेंट ऐड टू कार्ट का ऐड करना है। ऐड टू कार्ट का इवेंट भी सेम वही सीन है कि पिक्सल को पता कैसे चलेगा कि भाई इस बंदे ने ऐड टू कार्ट किया है, वो इस तरीके से पता चलेगा। हम यहाँ पे यूआरएल में लिख रहे हैं कि जो बंदा कार्ट के पेज पर आए तो ऐड टू कार्ट का इवेंट ट्रिगर हो जाए। तो इस तरीके से पिक्सल को पता चल जाएगा कि जो बंदा कार्ट के पेज पर आएगा उसके पास ऐड टू कार्ट का इवेंट जो है वो ट्रिगर हो जाएगा। अच्छा, तीसरा इवेंट हम ऐड करेंगे इसके अंदर इनिशिएट चेकआउट का। ठीक है, अब इसको भी ऐसे पता चलेगा कि हम यहाँ पे इसको बताएंगे कि भाई जो बंदा चेकआउट के पेज पर आएगा तो आप जो है वो इनिशिएट चेकआउट का इवेंट जो है वो ट्रिगर कर देना है, इवेंट जो है वो ट्रैक कर लेना। चौथा इवेंट आता है हमारे पास प्लेस एंड ऑर्डर का। ठीक है, प्लेस एंड ऑर्डर के पास हम यहाँ पर आएंगे। जब हम, आपने देखा होगा कि जब हम ऑर्डर प्लेस करते हैं तो हमारे पास जो पेज आता है वो ऊपर आता है thank you page. Thank you page आता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको एक फेक ऑर्डर प्लेस करके दिखा देता हूँ जल्दी जल्दी। अब ये देखें, हम अभी चेकआउट कर रहे हैं तो ये क्या ऊपर जो है वो चेकआउट का पेज खुला हुआ है, स्लैश चेकआउट। तो हमने जो अभी इवेंट ऐड किया था पीछे चेकआउट का, तो हमने इसको क्या बताया था इनिशिएट चेकआउट के, जब स्लैश चेकआउट का पेज खुल जाएगा, जैसे कि ये स्लैश चेकआउट का पेज खुल गया है, तो हमारा जो पिक्सल है वो ट्रिगर कर लेगा कि भाई इनिशिएट चेकआउट का जो है वो इवेंट परफॉर्म हुआ। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे एक फेक परचेज डालें, हमने एक फेक परचेज डाल दी, फेक परचेज डालने के बाद हमने एक फेक परचेज डाली, अब ये देखें हमने कंप्लीट ऑर्डर कर दिया। तो जब हम कंप्लीट ऑर्डर कर देंगे तो उसके बाद हमारे पास जो है वो थैंक यू पेज आएगा। ये देखो स्लैश थैंक यू, सही है। तो ये पेज खुल गया। इसका मतलब क्या हुआ कि कस्टमर जो है वो हमारे थैंक यू पेज पे जब आता है जब वो ऑर्डर प्लेस कर देता है। तो हम पिक्सल को ये बताएंगे कि जब कोई बंदा थैंक यू पेज पर आ जाएगा तो आप ये समझ लेना कि उस बंदे ने प्लेस एंड ऑर्डर कर दिया। तो जब भी कोई बंदा हम प्लेस एंड ऑर्डर का टिकटॉक पे इवेंट सेलेक्ट करते हैं ना, तो वो किस तरीके से करते हैं कि जब हमारा हमें वो कैसे conversion जो है वो कैसे काउंट करेगा, वो इस तरीके से काउंट करेगा कि जो बंदा थैंक यू पेज तक आ जाएगा, वो जाहिर सी बात है बगैर ऑर्डर दिए तो वो आ नहीं सकता। तो जैसे ही वो ऑर्डर प्लेस करने के बाद थैंक यू पेज पर आ जाएगा तो फ़ौरन से पिक्सल जो है वो ट्रैक कर लेगा कि इस बंदे ने प्लेस एंड ऑर्डर का इवेंट परफॉर्म किया है। तो वो हमें वहाँ पे शो करा देगा कि भाई आपकी कन्वर्जन एक काउंट हो गई है, दो काउंट हो गई है। ठीक है, आई होप बहुत ही डिटेल में समझा रहा हूँ तो समझ में आ रहा होगा। देन आपने इसको सेव कर देना है। अब हमने सेव कर लिया, इट्स मीन हमारा जो है वो मैनुअल पिक्सल सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। तो अब हमने देख लिया कि मैनुअल पिक्सल किस तरीके से क्रिएट करते हैं और अटैच करते हैं। अब हम ये कवर करेंगे कि ऑटोमेटिक पिक्सल किस तरीके से अटैच करते हैं। तो उसके लिए हमने जो है वो टिकटॉक का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। तो अब हम यहाँ पे ऐप स्टोर में आके, आके जो है वो टिकटॉक सर्च करते हैं। टिकटॉक का ऐप हम यहाँ पे सर्च करते हैं तो देख यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि नॉट कंपेटेबल। वो क्यों देखने को मिलेगा? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर टिकटॉक मार्केटिंग जो है वो अलाउ नहीं करता है टिकटॉक। तो हम क्या करेंगे, हम सिंपली सेटिंग पर आएंगे। सेटिंग में आने के बाद हम यहाँ पे जो है वो बिलिंग इन्फॉर्मेशन को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम यूएस सेलेक्ट करेंगे, यूनाइटेड स्टेट हमने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे हम जो है वो United State New York select कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे हमने न्यूयॉर्क सेलेक्ट कर लिया। जस्ट हमने न्यूयॉर्क का पोस्टल कोड डाला, देन हमने यहाँ पे सेव कर दिया। अब ये सेव हो गया है। अब हम ऐप के अंदर जाके दोबारा टिकटॉक सर्च करके चेक करते हैं कि वो कंपेटेबल हुआ है या नहीं हुआ। तो एज यू कैन सी अब ये कंपेटेबल हो चुका है। देन हम इसको इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करेंगे और इसको जो है वो इंस्टॉल कर लेंगे। अच्छा, जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टिकटॉक का जो है वो ऐप डाउनलोड हो चुका है। तो सिंपली हम टिकटॉक के ऐप में जाएंगे, इसको सेटअप नाउ पे क्लिक करेंगे। जस्ट हमने यहाँ पे जो है वो कनेक्ट पे क्लिक करना है। कनेक्ट करने के बाद एक दफ़ा हमने जो है वो यहाँ से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन हम किस तरीके से करेंगे, लॉगिन विथ ईमेल करेंगे। यहाँ पे ईमेल अपनी डालेंगे, यहाँ पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ से हम लॉगिन कर लेंगे।
अब ये देखें हमारा जो Shopify है वो टिकटॉक बिजनेस मैनेजर के साथ उसने फाइंड कर लिया हमारा अकाउंट, तो ये कनेक्शन का कह रहा है, तो हम यहाँ पे सिंपली कनेक्ट पे क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही हमने कनेक्ट के ऊपर क्लिक करा, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद ये पूछ रहा है कि मिल P K T plus one two seven ये अकाउंट दिखा रहा है। तो हम वेरीफाई कैसे करेंगे कि हम यहाँ पे आके देखेंगे कि हमारा ऐड अकाउंट का नाम मिल P K T plus one two seven ही है। तो हम सिंपली यहाँ से इसको कनेक्ट पे क्लिक कर देंगे। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद हमने मैक्सिमम सेलेक्ट करना है। मैक्सिमम सेलेक्ट करने के बाद अभी अब जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि आप कोई पिक्सल नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक पिक्सल क्रिएट करेगा ये। अब, अब हम यहाँ पे अगर कंफर्म कर देंगे तो ये पिक्सल क्रिएट कर देगा tiktok pixel for Shopify के नाम से, और उसका ये नाम होगा। इसको मैं यहाँ पे अगर कंफर्म कर देता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली जो है वो कंफर्म हो जाएगा। हम यहाँ से सिंपली फिनिश सेटअप पे क्लिक करते हैं और हमारा टिकटॉक का ऑटोमेटिक पिक्सल जो है वो कनेक्ट हो चुका है। अब हम इस पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे जो है वो पिक्सल जो हमने कनेक्ट करा है वो यहाँ पे शो होना शुरू हो जाएगा। अब जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पे कि tiktok pixel पर Shopify जो हमने कनेक्ट किया था वो सिंपली यहाँ पे जो है वो कनेक्ट हो गया है। तो ये दो मेथड थे जिसको आप फॉलो करके टिकटॉक के जो है वो पिक्सल कनेक्ट कर सकते हैं और इस तरीके से कंपेन जो है वो रन कर सकते हैं। वो बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। अगर Shopify या Ecommerce से रिलेटेड या Shopify से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। उसके अलावा ये इंस्टाग्राम अकाउंट है मेरा, यहाँ पे किसी भी चीज़ किसी भी हवाले से सर्विस चाहिए हो, स्टोर डिज़ाइनिंग, एड अकाउंट के हवाले से किसी भी चीज़ के हवाले से सर्विस चाहिए हो तो आप इजीली मुझे रीच आउट कर सकते हैं। अगर कोई आपके जहन में कोई नेक्स्ट टॉपिक है जिसके, जिसको आप कवर करवाना चाहते हैं या आप चाहते हैं इसके बारे में वीडियो बनाऊँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बता दें। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।